ठीक है, अब मिड कैप की बात कर लें, जहां पर आप चेतावनी दे रहे हैं कि nifty अगर पाँच परसेंट गिर सकता है तो मिड कैप उससे काफ़ी ज़्यादा गिर सकता है। यहाँ पर आप चौवन हज़ार के मौजूदा स्तर से नीचे अगर डाउनसाइड खुलेगी तो फिर कितनी खुल जाएगी?
ठीक है, अभी तो है टू हंड्रेड ई एम ए और सबकी असेसमेंट जब होगी ना तो इसकी असेसमेंट होगी फिर पूरे ब्रेकडाउन और रिट्रेसमेंट के हिसाब से। तो nifty मिड कैप कहाँ तक पहुँच सकता है? देखिए nifty मिड कैप उस हिसाब से आप देखें तो इसका जो रिट्रेसमेंट लगना चाहिए वो रिट्रेसमेंट आपको एक तो 53,000 के आसपास राजीव जी अच्छा सपोर्ट बन जाना चाहिए nifty मिड कैप का, अच्छा, काफ़ी अच्छा सपोर्ट, ओके। और वो अगर टूटता है तो भी उतना डर तो नहीं लगना चाहिए मेरे हिसाब से। इसके लिए हमको वेट करना पड़ेगा फिफ्टी वन थाउजेंड का। 51,000 के पहले ब्रेकडाउन वाला सिचुएशन तो नहीं रहेगा, लेकिन अगर 53,000 तक nifty मिड कैप रह गया तो ये सिचुएशन बहुत ही बहुत ही बेहतरीन है।
जी, स्मॉल कैप पर बढ़ते हैं। स्मॉल कैप की भी कहानी वही है, टू हंड्रेड मूविंग एवरेज पे भाई साहब खड़े हैं। यहाँ भी क्या रिट्रेसमेंट के लिए हमें चार जून को ही देखना चाहिए या उससे पहले कहीं जाना चाहिए?
पहला तो 4 जून वाला ही रोल आउट करना पड़ेगा, उसके बाद उसके पीछे फिर कहीं ना कहीं जहाँ से ओरिजिनेट होता है वहाँ जाएंगे। और 4 जून वाली चीज़ मुझे ठीक लगती है, जो 76,000 के आसपास है, वहाँ से ही रुक जाएं तो ठीक है, और बाकी नहीं तो उसके बाद फिर उसकी वैल्यूएशन करते हैं।
जी, तो इसमें हमारे पास जो है 61.8% रिट्रेसमेंट आ रहा है लगभग सोलह सात सौ पचास के आसपास।
हाँ, तो उसी के आसपास रहते हैं राजीव जी, 17,000 के आसपास तो दिख रहा है। तो nifty स्मॉल कैप, हाँ वहीं रहते हैं, ये करीब करीब आपका नहीं सॉरी, हाँ वहीं पे रहते हैं 17,000 के आसपास। इसको इवैल्यूएट करते हैं क्योंकि वहाँ से ब्रेकआउट पॉइंट भी है, और अगर वो नहीं रहा तो फिर जहाँ से ओरिजिनेट हुआ था वहाँ पे जाएंगे,
यानी फिर पंद्रह हज़ार के आसपास।
15,000 के आसपास।
जी, तो या तो सत्रह हज़ार का लेवल जो है वो बचा रह जाए और नहीं तो फिर दो हज़ार पॉइंट और ज़्यादा।
हम्म।